JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। आप ढेर सारी सफलता हासिल करें। आप जो भी करने आए हैं इस पृथ्वी पर, आपका जो भी लाइफ पर्पस है, जो भी सोल पर्पस है, वो ज़रूर पूरा हो। हम ईश्वर से ऐसी प्रार्थना करते हैं आप सभी लोगों के लिए। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में। डियर, आज हम रीडिंग करने वाले हैं वो कौन है जो आपको जान से भी ज़्यादा प्यार करता है, वो कौन है जो आपको अपनी ज़िंदगी बनाना चाहता है, जो आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है, जो छुप छुप कर आपको देखता है, आपके साथ ज़िंदगी जीने के ख्वाब देखता है, जो आपको पाना चाहता है, जो आपको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता है। मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, आप जो भी हैं, आप अपनी राशि चूज़ करिए, ठीक है। ईश्वर का नाम लीजिए और अपनी राशि चूज़ करिए। देखिए तो सही, कौन है जो इतना मेहरबान है आप पर, कौन है जो आपको इतना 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 प्यार करता है, कौन है, कैसा व्यक्ति है, कहाँ रहता है, उसके नेम का इनिशियल क्या होगा, उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या होगी, कैसा दिखता है, सब कुछ बताने वाले हैं। आखिर पता तो चलना चाहिए ना। हम्म, तो 2 मिनट का मेडिटेशन कर लेते हैं, इसके बाद रीडिंग करते हैं, ठीक है। चलिए आंखें बंद कर लीजिए अच्छे बच्चों की तरह। हम्म। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हम आशा करते हैं कि आपका मन शांत हुआ होगा और लंबी सी गहरी सांस लेकर अपनी राशि चूज़ कर लीजिए। अगर आपको अपनी राशि नहीं पता है तो आप एक नंबर भी चूज़ कर सकते हैं। हम्म, नंबर देखिए, पाइल नंबर वन में भी है, पाइल नंबर टू में भी है। जो नंबर आपको अट्रैक्टिव लग रहा हो, जो नंबर आपको अपनी तरफ खींच रहा हो, आप एक नंबर चूज़ करके अपनी रीडिंग देख सकते हैं। और अगर आप हमसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहें तो आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। हमारा नंबर है eight seven three seven zero eight seven four one four, eight seven three seven zero eight seven four one four, ठीक है। बाकी कमेंट बॉक्स में जो आपको नंबर्स बांटे जा रहे हैं वो हमारा नंबर नहीं है। प्लीज़ आप सावधान रहें, सतर्क रहें, अलर्ट रहें। सावधानी आपकी, सुरक्षा अपनों की, ठीक है। मतलब अपने पैसों की, अपनों की तो सावधान इंडिया में बोला जाता था ना, तो सावधानी आपकी, सुरक्षा आपके पैसों की, ठीक है। जय श्री कृष्णा।
ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, अब आपकी बारी है, लिखिए कि हाँ मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, खुश हूँ और ईश्वर की कृपा से मैं बहुत बहुत आगे बढ़ रहा हूँ, बहुत सारी सफलता हासिल कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे ऊपर ईश्वर का बहुत आशीर्वाद है। हम्म? क्योंकि हम जैसा लिखते हैं हम वैसा ही मैनिफेस्ट करते हैं। हम जैसा सोचते हैं, जैसा बोलते हैं, जैसा लिखते हैं, जैसा देखते हैं, हम उसी तरह की एक एनर्जी क्रिएट करते हैं और फिर उसी तरह की चीज़ें हम अट्रैक्ट करने लगते हैं। तो क्यों ना हम पॉजिटिव सोचें, हम पॉजिटिव लिखें। हम्म, चलिए लिखिए जल्दी। हम्म, साइन और एलिमेंट तो आपने चूज़ कर लिया है जो आपका है, लेकिन इनका भी तो पता होना चाहिए ना आपको। तो जो आपको जान से ज़्यादा प्यार करते हैं, जो दिन रात आपके ख्वाबों में खोए रहते हैं, जो आपको पाने के सपने देखते रहते हैं, इनकी साइन क्या है, इनके एलिमेंट्स क्या हैं, सब बताने वाले हैं। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस थोड़ा सा कम है। हम्म? अच्छा, हम्म, इनकी डेट ऑफ बर्थ बताते हैं, ठीक है। किसी भी महीने की 20 तारीख, 8 तारीख, 22 तारीख, 10 तारीख, 6 तारीख, 16 तारीख, 15 तारीख, 2 तारीख, 21 तारीख, 31 तारीख, 3 तारीख, 13 तारीख, 25 तारीख, हम्म, 9 तारीख, 18 तारीख, 28 तारीख। हम्म, चलिए बर्थ मंथ बताएं। मई, फरवरी, जून, अप्रैल, नवंबर और दिसंबर। इनके नेम का इनिशियल बताते हैं आपको, ठीक है। S R P E J H T N O I Q N T Y V और बी, ठीक है। ये है इनिशियल।
अब जान लीजिए कि कैसे व्यक्ति हैं। सबसे पहले तो आप इतना समझिए कि ये हैं तो बहुत समझदार, बहुत समझदार हैं, बहुत मिस्टीरियस टाइप के व्यक्ति हैं। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगाना कि क्या आप इन्हें जानते हैं। ये जैसे कि बहुत मिस्टीरियस टाइप के लोग होते हैं ना, जो एक मिस्ट्री कायम रखते हैं, सस्पेंस बनाते रहते हैं, खुलकर हर बात नहीं करते हैं। कभी-कभी ऐसा भी फील होता है कि ये व्यक्ति हमारे बारे में जानना चाहते हैं पर अपने बारे में कोई बात नहीं करते। इनकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है और काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन है ये, समझ रहे हैं। कहीं ना कहीं थोड़े जुनूनी टाइप के इंसान हैं, ज़िद्दी, सेल्फ रिस्पेक्ट इन्हें जान से ज़्यादा प्यारी है। ये ज़िंदगी में हर एक घटना से, हर एक व्यक्ति से कुछ ना कुछ सीखते हैं। इनकी ज़िंदगी इन्हें शुरू से ही कुछ ना कुछ सिखाते ही आ रही है और अभी भी सिखा ही रही है। एक बात बताते हैं, इनकी ज़िंदगी में कलह क्लेश बहुत है। इनकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मैटर चल रहा है जिससे बहुत परेशान है। देखो, बहुत सारे लोगों के लिए हम बताएं, ये पर्सन मैरिड है, ठीक है, और या तो इनके ऊपर कोई केस चल रहा है, या तो इनकी लाइफ में बाहरी लोगों का इतना इन्वॉल्वमेंट है, इतना इंटरफेयर है कि अपनी ज़िंदगी को जिस तरह से जीना चाह रहे हैं उस तरह से जी नहीं पा रहे हैं। जैसे इनका मन होता है कभी-कभी कहीं भाग जाने का, कहीं दूर चले जाने का। जैसे कि कोशिशें बहुत करते हैं उन चीज़ों से निकलने की, पर निकल नहीं पा रहे हैं। लेकिन एक बात और बताते हैं, ये आपको, आपको अपना मसीहा मानते हैं। आप इनके लिए बहुत लकी हैं, समझ रहे हैं। ये पता है कैसे इंसान है, गुस्सा कंट्रोल करने वाले, फीलिंग्स छुपाने वाले। और कभी-कभी ये हैं तो बहुत मैच्योर, लेकिन इनकी ज़िंदगी कभी-कभी इन्हें इस कदर परेशान कर देती है कि इनके मन में उल्टे सीधे ख्याल तक आने लगते हैं। इनके कुछ अपने हैं जो जैसे इनके पीछे नहा धोकर पड़े रहते हैं।
जैसे इनको चैन की सांस लेने ही नहीं देते, इनकी ज़िंदगी में चैन है ही नहीं। सच बताएं, इनकी ज़िंदगी में चैन है ही नहीं। बस जब से आप आए हैं, आपको देखा इन्होंने, तब से इनकी ज़िंदगी में थोड़ा सा चैन आया है, वरना अपने लिए तो जीना ही भूल गए थे ये। इनको बस ये था कि भाई मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इस वजह से मुझे जीना है, मेरी कुछ जिम्मेदारियां हैं जो मुझे पूरी करनी है। चाहे ज़िंदगी में जितना भी दर्द हो, पर किसी से कुछ कहना नहीं है, किसी को कुछ बोलना नहीं है। ये भले ही किसी को कितना भी समझें, लेकिन इनका अपना कोई इन्हें समझता नहीं है, तो शिकायत भी नहीं करते हैं। बस थोड़ा सा इनकी ज़िंदगी में दो तरह के इश्यूज़ हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हम बताएं कि पैसों को लेकर इनकी ज़िंदगी में थोड़ी सी समस्याएं हैं। कुछ लोगों के लिए हमें ऐसा लगता है कि शायद इनकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मैटर चल रहा है इनका, जैसे कहीं कोई है इनकी बहुत बड़ी कमजोरी जिसकी वजह से ये ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। इन्हें अगर ज़िंदगी में किसी से बहुत प्यार हो जाए तो भी ये ऐसा सोचेंगे कि ये सब मैं नहीं कर सकती, ये प्यार मैं नहीं कर सकता, अगर मेरी ज़िंदगी उस चीज़ से मुक्त हो जाए तो मैं ज़िंदगी में आगे बढ़ सकता हूँ। जैसे मान लीजिए या तो इनसे कोई गलती हुई कभी, ठीक है, या तो इन पे कोई केस चल रहा है, इस तरह की चीज़, तो ये उस चीज़ से खुद को मुक्त नहीं मानते हैं। इनको लगता है जिस दिन मैं इससे मुक्त हो गया या फिर हो गई, उस दिन ही लाइफ अच्छी हो जानी है, उस दिन ही लाइफ अच्छी हो जानी है। तो ये चाह कर भी अपनी ज़िंदगी को अपने तरीके से जी नहीं पा रहे हैं। देखने सुनने में बहुत स्मार्ट हैं, बहुत इमोशनल भी हैं, बहुत भावुक व्यक्ति हैं, दूसरों की बहुत मदद करने वाले इंसान हैं। अच्छा, इनका जो कलर है, आ, जैसे कि एक होता है ना कि ना बहुत गोरा ना बहुत काला। हमारे भारतीय लोगों का ज़्यादातर करके कलर कैसा होता है, गेहुआ कलर होता है ना, नॉर्मल, ना बहुत गोरा ना बहुत काला, मतलब ठीक है, सांवले भी नहीं है, बहुत गोरे भी नहीं है, मतलब इस ऐसा इनका स्किन टोन है, इस तरह के आ, इनका जो कलर है वो ऐसा है। और आ, जैसे कि एक होता है ना कि कल्चर को फॉलो करना, अपने कल्चर के हिसाब से चलना, फैशन के हिसाब से नहीं चलते हैं ये, मतलब कि रीति रिवाज, परंपराएं, मर्यादाएं, उस हिसाब से थोड़ा सा रहना पसंद करते हैं। जैसे कि आ, आ, एक होता है ना कि ट्रेंडी होना, इस तरह के नहीं है। आजकल ट्रेंड चल रहा है फटे कपड़े पहन के चलने का, बिल्कुल ही कपड़े गायब हो गए, तो ये नहीं कि भेड़ चाल चलने वाले इंसान नहीं है ये। अच्छा हाँ, समझदारी बहुत है इनमें, स्ट्रेंथ बहुत है इनमें, सब कुछ है इनमें, लेकिन बता रहे कि इनकी कोई कमजोरी है इनकी ज़िंदगी में। अब इनका डाइवोर्स का केस चल रहा है, इन पर किसी तरह का कोई इल्ज़ाम लगा हुआ है, या फिर इनके अपने इनको किसी चीज़ को लेकर ब्लैकमेल कर रहे हैं। कभी-कभी अपने भी हमें इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं कि अगर तुमने ऐसा किया तो हम मर जाएंगे, ध्यान रखना। ठीक है, कभी-कभी बच्चे या फिर माता-पिता भी अपनों की खुशी के लिए अपनी खुशियों का त्याग कर देते हैं। तो इन्होंने शुरू से लेकर अब तक अपनी खुशियों से सेक्रीफाइस ही किया है, जैसे कि चीज़ों को छोड़ते आए हैं, ठीक है यार नहीं चाहिए, ठीक है, जिसमें सब खुश, मैं चाहे खुश रहूं चाहे ना रहूं, लेकिन सबकी खुशी देखनी है। अकेले में ये बहुत घुटन फील करते हैं। इन्हें हमेशा लगता है कि यार मेरी लाइफ कब स्टेबल होगी, कब सब कुछ मेरी ज़िंदगी में ठीक होगा। लेकिन अब आपकी कहानी शुरू होती है इनकी ज़िंदगी में, ठीक है। जब से आप आए हो ना, इन्हें थोड़ा सा रिलीफ मिला है, थोड़ी सी होप जगी है, थोड़ी सी हिम्मत आई है। जैसे कि कोई ना, अगर बस ये अपना हो जाए, बस अगर इसके साथ ज़िंदगी आगे बढ़ जाए, तो शायद मैं हर चीज़ से मुक्त हो सकूँगी, हो सकूँगा। क्योंकि आप बहुत समझदार व्यक्ति हैं। इनकी ज़िंदगी में जो समस्याएं हैं ना, वो आपके लिए बहुत मैटर नहीं करती हैं। हम बताते हैं, दुनिया में कई तरह के लोग होते हैं, जैसे कि किसी किसी को छोटी सी छोटी बात का भी बहुत मुद्दा, बहुत इशू बना लेते हैं। अच्छा ये बात, अच्छा ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई, मुझे पहले पता होता तो मैं ये नहीं करती, मैं वो नहीं करता। और कुछ लोग बड़ी बड़ी बातों को यूं टाल देते जैसे कुछ था ही नहीं। वो कहते हमें पास्ट से क्या लेना देना, तुम पास्ट में क्या थे, कौन थे, कैसे थे, हमें प्रेजेंट से मतलब है। बस प्रेजेंट और फ्यूचर अच्छा होना चाहिए। पास्ट तो पास्ट होता है, जो बीत गई वो बात गई। तो आपसे मिलकर इन्हें एक होप जगी है। इनको ऐसा लगता था कि इनका पास्ट कभी भी इनको फ्यूचर में खुश नहीं रहने देगा, लेकिन आपसे मिलकर, अब हम बताएं, आप में से बहुत सारे लोगों के बहुत अच्छे दोस्त हैं ये, और हमें ऐसा भी लगता है कि शायद इनसे आप लोगों की थोड़ी बहुत बातचीत हो भी रही होगी आपकी, लेकिन ये आपके आगे अपने आप को कुछ नहीं समझते।
ये है बहुत कुछ, है बहुत कुछ, लेकिन जैसे छुपा रुस्तम टाइप के लोग होते हैं ना, इनके अंदर बहुत कुछ है लेकिन दबा पड़ा है। जैसे कि ये काफ़ी रोमांटिक हैं, काफ़ी क्रिएटिव हैं और बहुत कुछ टैलेंट है इनके अंदर, लेकिन कभी समय ही नहीं मिला उस टैलेंट को दिखाने का या निखारने का। जैसे कि वो दब गया है ज़िंदगी के बोझ तले, जिम्मेदारियों के बोझ तले कहीं ना कहीं चीज़ें दब गई हैं। फिर तो ज़िंदगी बस यूं ही हो गई कि बस चल रही है तो चल रही है, अब देखेंगे आगे क्या होगा। तो ये वो व्यक्ति है। अब आप हमें बताइए, क्या आप इन्हें जानते हैं? कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी लाइफ में कोई इशू चल रहा है, वो बहुत कुछ कर सकता है लेकिन जैसे कि कुछ है जो उसे रोकता है, किसी चीज़ की वजह से कोई वचन दे रखा है उसने अपनों को, या कोई है ऐसी बात जिसकी वजह से वो चाह कर भी अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पा रहा है। आपको पता है, ये दिन रात दिन रात आपको स्टॉक करते हैं। हो सकता है कि सोशल मीडिया पर आपके पिक्चर्स, आपके वीडियोस, आपकी बातें दिन रात देखते रहते हैं। एक होता है ना सीक्रेट एडमायरर, इस टाइप के व्यक्ति हैं ये। ये चाहते भी नहीं आपको पता चले, क्योंकि पता है क्या, ये लेवल नहीं समझते। इनको लगता है कि मेरा उसका कोई लेवल नहीं यार, कहाँ मैं कहाँ वो। हो सकता है बहुत सारे लोगों का यहाँ पर एज डिफरेंस भी है, तो इनको लगता है कि लोग कहेंगे ना कि हैसियत में रह के प्यार करो, आजकल सीधी बात करें औकात में रह के प्यार किया करो, औकात में रह के सोचो। लगता है ना कि लोग सीधे मुंह पर बोल देते हैं ऐसी बातें, पर अब क्या करें, इन्हें आपसे प्यार हो गया है तो। इनकी एज बताते हैं हम थर्टी टू फोर्टी, बहुत सारे लोगों की, ठीक है, इस एज ग्रुप के हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी एज है ट्वेंटी टू थर्टी, इस एज ग्रुप के लोग हैं ये, ठीक है, जो आपसे बहुत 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 प्यार करते हैं। और कुछ लोगों के लिए हम बताते हैं इनकी एज ज़्यादा है और आपकी शायद कम, हाँ आपकी शायद कम, इनकी एज हो सकती है फोर्टी फाइव टू फिफ्टी या सिक्सटी, समझ रहे हैं। कुछ लोग इस एज ग्रुप के भी हैं जो आपसे बहुत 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 प्यार करते हैं, लेकिन वही है ना कि इंसान सोचता है कि ठीक है हम प्यार करते हैं तो क्या हुआ, ज़रूरी थोड़ी ना है कि वो भी प्यार करे। एक होता है ना कि कुछ लोग हक नहीं जताना चाहते, कुछ लोग दिल की बात दिल में रख के ही चीज़ों को ख़त्म भी कर देते हैं, पर ये आपकी तरफ ना बहुत स्ट्रांगली एक खिंचाव महसूस करते हैं, बहुत ज़्यादा। अच्छा एक बात और, ये स्पिरिचुअल भी हैं, आत्मदर्शी भी हैं, लाइक इन्हें स्पिरिचुअलिटी की भी बहुत नॉलेज है, बहुत, लेकिन बस इनकी ज़िंदगी में पंगे बहुत सारे हैं।
और कुछ पंगे ऐसे हैं, कुछ दंगे पंगे ऐसे हैं इनकी ज़िंदगी में जिसकी वजह से ये ज़िंदगी में आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हैं। पर आपको देखकर एक सुकून, एक होप, एक उम्मीद जगी है। इनकी जो रातें हैं ना, सिर्फ आपके बारे में सोच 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 कर ही गुजर रही हैं, आपको देख देख कर ही गुजर रही हैं। इनका हमेशा यही होता है कि कब उसको देखने के लिए मिलेगा, कब उससे बात होगी। जैसे कि अगर आप लोग एक साथ, कुछ लोग हैं ऐसे शायद बहुत अच्छे दोस्त हैं, आप लोग एक ही जगह पर काम कर सकते हैं, शायद एक ही ऑफिस में हो सकते हैं, तो इनको लगता है कि कब सुबह हो जल्दी, कल कब हम ऑफिस जाएं, कब हम फिर से एक दूसरे को देखें, कब हम बात करें। और आपको बताना नहीं चाहते, आपको फील भी नहीं कराना चाहते कि ये आपको इस कदर प्यार करते हैं, नहीं चाहते, ये दिल में ही बात रखना चाहते हैं। ये कभी ऐसा नहीं सोचते कि आपको पता चल जाए फिर पता नहीं आप क्या सोचोगे, क्या कहोगे, कि खुद को तो देखा होता है एक बार, कभी खुद की तरफ देखा है कि तुम्हारी ज़िंदगी ऐसी है, मेरी ज़िंदगी ऐसी है। तो नहीं, नहीं, नहीं कहना चाहते ऐसा, आपसे कुछ नहीं कहना चाहते, बस ये किसी कीमत में आपको खोना नहीं चाहते हैं। आप दोस्त बनकर रहो, यही काफ़ी है, बस रहो इनकी ज़िंदगी में। इनको ऐसा लगता है कि आपके सामने भी ये कुछ भी नहीं है, आप बहुत मैच्योर हैं। पर अगर इनकी दिली ख्वाहिशों की बात करें तो आपसे इस कदर प्यार है इन्हें, इस कदर है कि आपको हम सफ़र बनाना चाहते हैं, बहुत ही रीति रिवाजों के साथ आपसे शादी करना चाहते हैं, ऐसे भाग कर भगा कर नहीं, और आपकी बहुत केयर करना चाहते हैं, आपको बहुत प्यार देना चाहते हैं। जैसे कि है ना कि इनकी ख्वाहिशें मर गई हैं, इनकी ज़िंदगी में शुरू से ही कुछ ऐसी चीज़ें रही हैं जो ये अपनी ज़िंदगी को खुलकर जी नहीं पाए, या फिर ऐसा समझो कि जो प्यार इनके दिल में है वो प्यार ये कभी किसी को इस वजह से नहीं दे पाए क्योंकि कभी कोई आपके जैसा मिला ही नहीं। एक होता है ना कि सामने वाला डिज़र्व ही नहीं करता, सामने वाला उस लायक ही नहीं है जिसे हम उतनी रेस्पेक्ट दें, इतनी केयर करें, इतना प्यार करें। हम अपने दिल का पिटारा, अपना प्यार उसी के सामने खोल पाते हैं जो उस लायक हो, और जो उस लायक ही नहीं है उससे क्या प्यार करना, उसे क्या समर्पण की बातें करना। तो ये आपके लिए बहुत समर्पित हैं, आपको लेकर बहुत पॉजिटिव हैं। इनको लगता है कि आपके अंदर ना हीलिंग प्रॉपर्टी है, इनको ऐसा लगता है। और आपका जो साहस है वो गजब का है, इनको लगता है आप बहुत साहसी व्यक्ति हैं। इन्हें लगता है कि ज़रूर आपके आसपास कोई दैवीय शक्ति रहती है, कोई पावरफुल ऊर्जा आपके साथ रहती है, क्योंकि आपसे मिलकर, आपसे बात करके इन्हें बहुत हिम्मत मिलती है, इन्हें बहुत ताकत मिलती है। इस वजह से भी, इस वजह से भी ये आपकी तरफ खींचे जा रहे हैं।
इनको लगता है कि कुछ तो है मेरा इसके साथ बड़ा स्ट्रॉन्ग सा, अब ये माने या ना माने, पता नहीं आप क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे, क्या छवि बनेगी इनकी आपकी नज़रों में, आप दूसरों से ना कुछ कह दें, इस तरह की बातें इनके मन में चलती हैं आपको लेकर, और इसी वजह से ये आपसे कुछ कहते नहीं हैं। एक बात बताएं, आप में से कुछ लोगों के लिए ना ये शायद आपके नेबर हैं, कुछ लोगों के लिए शायद आपके फ्रेंड हैं, ठीक है। जैसे कि एक ऐसा कनेक्शन नहीं है इधर कि अ, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े वाली बातें, एक्स वाली बात नहीं है, एक्स वाली बात नहीं है। ये कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी ज़िंदगी जीने की उम्मीद ही आप हैं, जिसे उम्मीद ही आपसे मिली है, जिसके अंदर पहली बार ये बात आई है कि मैं भी ज़िंदगी में खुश रह सकता हूँ। पहले इन्हें लगता था कि दुनिया में सिर्फ मेरे ऊपर ही दुखों का पहाड़ टूटा हुआ है, लेकिन जब से ये आपको मिले हैं और उसके बाद जब से इन्होंने आपकी स्ट्रेंथ, आपकी पावर देखी है, इनको लगता है कि यार इसके सामने तो मैं कुछ भी नहीं हूँ। जब ये व्यक्ति इतना कुछ सह कर, इतना कुछ अपनी ज़िंदगी में देख कर अभी भी हिम्मत से डटा है, खड़ा है, तो फिर मैं क्या चीज़ हूँ, फिर मैं क्या चीज़ हूँ, मेरा तो ऐसा कुछ भी नहीं इतना ज़्यादा। जैसे आपसे इन्हें एक, एक इंस्पिरेशन मिली है, आप इनके जैसे प्रेरणा बन गए हो। आपके अंदर इतना कुछ होने के बाद इतनी स्ट्रेंथ है, फिर भी आप कभी हार नहीं मानते, कभी होपलेस नहीं होते। तब से इन्हें जीने की आस लगी कि अगर ऐसा व्यक्ति मेरा हमसफ़र बन जाए तो फिर बात में, फिर ज़िंदगी में चार चांद लग जाएंगे, फिर बात ही कुछ और होगी। ये सोचते हैं ये। इनकी जो फीलिंग्स हैं, चलिए हम आपको एक सॉन्ग सुनाते हैं, ठीक है। छोटी छोटी रातें लंबी हो जाती हैं, बैठे बिठाए यूं ही नींदें खो जाती हैं, दिल में बेचैनी, आंखों में इंतज़ार होता है, जब किसी को किसी से प्यार होता है, जब किसी को किसी से प्यार होता है। छोटी छोटी रातें लंबी हो जाती हैं, बैठ बिठाए यूं ही नींदें खो जाती हैं, दिल में बेचैनी, आंखों में इंतज़ार होता है, जब किसी को किसी से प्यार होता है। दीवानों सी हालत है अपनी, पूछो ना क्या चाहत है अपनी, दीवानों सी हालत है अपनी, पूछो ना क्या चाहत है अपनी। थाम ली मैंने तेरी ये बाहें, इन बाहों में जन्नत है अपनी। जागती आंखें देखा करे सपना, जब कोई दिल को लगता है अपना। दिल को क्या है ये तो हर पल बेकरार होता है, जब किसी को किसी से प्यार होता है, जब किसी को किसी से प्यार होता है। छोटी छोटी रातें लंबी हो जाती हैं, बैठे बिठाए यूं ही आंखें हो जाती हैं। तो इनका कुछ ऐसा ही हो रहा है कि बस आपसे बड़ा प्यार हो गया है इन्हें, बहुत प्यार हो गया है। और ये वो व्यक्ति है जो आपको अपनी ज़िंदगी बनाना चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं, आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी, क्योंकि इन्हें लगता है कि आप वो व्यक्ति हैं जो इनसे प्यार करेंगे, इनसे प्यार करेंगे, इनके पास्ट को लेकर इन्हें छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि आप में इन्हें वो समझदारी दिखती है, आप में वो मैच्योरिटी दिखती है, आप एक अनुभवी व्यक्ति इन्हें लगते हैं और इन्हें लगता है कि आप जैसा ही व्यक्ति इनको एक्सेप्ट कर सकता है, वरना आजकल के लोग शायद इन्हें कभी एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे या फिर कोई इमेच्योर पर्सन शायद इन्हें कभी समझ ही नहीं पाएगा। तो इस वजह से ये आपसे इतना प्यार करने लगे हैं। अब आप हमें बताइए, क्या आप इन्हें जानते हैं? अगर जानते हैं तो बताइए और नहीं जानते तो भी बताइए। समझ तो गए होंगे, थोड़ा ध्यान, थोड़ा सा दिमाग दौड़ाइए कि कौन है ऐसा, कोई दोस्त, कोई पड़ोसी, कोई रिश्तेदार, कोई ना कोई तो है ये जो ऐसा है। एज कुछ भी हो सकती है, लेकिन अब क्या है, प्यार करते ना आपसे, अब आप करो या ना करो, पर वो करते हैं, वो बताया हमने आपको, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए, कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम सिर्फ कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको ज़्यादा लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा।
ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे, ढेर सारी ढेर सारी सफलता हासिल कर रहे होंगे। चलिए अब आपकी बारी है, लिखिए कमेंट बॉक्स में, लिखिए कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ और मैं बहुत मस्त हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा हूँ, बहुत सारी सक्सेस हासिल कर रहा हूँ, मुझे वो सब कुछ मिल रहा है जो मैं डिज़र्व करता हूँ, जो मैं पाना चाहता हूँ, हम्म? क्योंकि मेरे ऊपर ईश्वर का बहुत आशीर्वाद है, एंजल्स की ब्लेसिंग हमेशा मेरे साथ रहती हैं। लिखिए, हमें आप लोगों पर भरोसा नहीं है। कैसे भरोसा नहीं है? हम कहें कि आप जो पाना चाहते हो उसे रोज़ लिखना शुरू करिए एक कॉपी में डेली। हमें भरोसा नहीं आप लोग लिखोगे कि नहीं लिखोगे, लेकिन यहाँ पर हम जिद कर करके कर करके लिखवा लेंगे आपसे। चलो लिखो, इसी वक्त लिखो पहले। क्यों लिखवा रहे हैं? हमारा कोई फ़ायदा नहीं है ना। आप लिख रहे हो ना, आप जैसा लिखोगे वैसा ही मैनिफेस्ट होगा, वैसा ही आकर्षित होगा। तो कितना अच्छा होगा कि आप पॉजिटिव लिखो तो। हम्म हम्म। कौन है जो आपको पाना चाहता है? कौन है जो आपके लिए तड़प रहा है? कौन है जो आपको अपनी ज़िंदगी बनाना चाहता है, जो आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है? चलिए सबसे पहले इनके साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। आपने अपनी राशि चूज़ की है बाबा, अपनी राशि, उनकी नहीं। उनके बारे में तो हम बताएंगे आपको। इधर ना खिचड़ी बनी हुई है, चावल तो वही थे, सारी दाल मिक्स है, कुछ समझे क्या? एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी है, मेष, सिंह, धनु राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। किचिर पिचिर किचिर पिचिर किचिर पिचिर, बिल्कुल ऐसा है इधर सब कुछ। समझ रहे हो? समझ रहे हो? आगे समझाएंगे आपको, रुको जरा, सब्र करो। हाँ तो डेट ऑफ बर्थ बताते हैं। चलो, किसी महीने की ग्यारह तारीख, किसी भी महीने की, ठीक है, ग्यारह तारीख, बाईस तारीख, दो तारीख, बीस तारीख और उनतीस तारीख, सात तारीख, सोलह तारीख, तेईस तारीख, अठारह तारीख, आठ तारीख, पाँच तारीख, बीस तारीख, दस तारीख, तेरह तारीख, छब्बीस तारीख, तीस तारीख, चार तारीख, छः तारीख, ठीक है। Birth month, okay, birth month है इनका अगस्त, फरवरी, जुलाई, नवंबर। जुलाई बहुत स्ट्रांग है, अप्रैल, मार्च, बस। Initial R B L I N O D A U J M T C P K Y U, ठीक, यह है इनिशियल। इनकी जो एनर्जी है ना आपके लिए, चलिए पहले सॉन्ग सुना देते हैं और आप भी क्या याद करेंगे, जैसे आप सॉन्ग सुनेंगे ना आप समझ जाएंगे अच्छा ये है, हाँ यही है वो, यही है। सुन लो, बड़ा मज़ा आने वाला है आपको। खैर हमें तो मज़ा आ रहा है, आपको भी आना चाहिए। चलो सॉन्ग सुन लो पहले। बड़ा दर्द भरा सॉन्ग है, दिल के टुकड़े टुकड़े कर देने वाला। एक चीज़ चन्ना तेरे बाद रह गई, खो गया है तू तेरी याद रह गई, करना मैं की इस दिल दा मेरे, सांसें तो मेरी तेरे नाल रह गई, ऐसे क्यों बदल गया, क्या कोई है मिल गया, ऐसे क्यों बदल गया, क्या कोई है मिल गया, दिल पूछता है क्या कहूँ, टूटे टूटे ख्वाबां विच दिसदा ऐ तू, मैनू छੱਡ अज कल किसदा ऐ तू, टूटे टूटे ख्वाबां विच दिसदा ऐ तू, मैनू छੱਡ अज कल किसदा ऐ तू।
तेरे बाजू मेरा कोई और ता नहीं, हाल मेरा आके क्यों नहीं पुछदा है तू। हम्म, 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 हम्म। हाल मेरा आके क्यों नहीं पूछदा है तू। अब बोलो, तुमने मेरा हाल पूछा था जो मैं तुम्हारा पूछूं? हम्म, तुमने पूछा था कि मेरी इस हरकत के बाद तुम जियोगे कि मरोगे, तुम धरती पर रहोगे कि चले जाओगे? तुम्हें फिक्र हुई थी मेरी जो मैं तुम्हारी फिक्र करूं? लेकिन शुक्र मनाओ, फिर भी मुझे तुम्हारी फिक्र है। बदमाश बच्चे। हम्म, अरे बाबा आपका एक्स है ये। जी हाँ, बहुत तड़प रहा आपके लिए, बहुत तड़प रहा है, सर पटक रहा आपके लिए, लेकिन एक्सेप्ट नहीं करना। जो लोग आपके साथ बुरा करते हैं ना, उनके लिए हमारे मन में कोई आह नहीं होती है। ऐसे लोगों की रीडिंग ना बड़े इंटरेस्ट के साथ, बड़ी खुशी के साथ सुनाते हैं हम। हम्म? क्योंकि क्या होता है ना कि जाके पग नहीं फटी बिवाई, सो का जाने पीर पराई। मतलब कि आज जब ये खुद उस दर्द से गुजर रहे हैं, तब इन्हें आपके दर्द का एहसास हो रहा है। ये वो व्यक्ति है, बहुत सारे लोगों के तो हस्बैंड वाइफ हैं, ठीक है, एक्स, एक्स हस्बैंड वाइफ और आपके एक्स पर्सन। इस व्यक्ति ने फैमिली का बहाना करके, फैमिली की बातें करके, फैमिली ये फैमिली वो, ऐसा वैसा, मैं बहुत संस्कारी हूँ, मैं ये नहीं कर सकती, मैं वो नहीं कर सकता, मैं एक्शन नहीं ले सकता। बात ये नहीं थी जी, बात ये थी कि किसी और घाट का पानी पीने लग गए थे। समझ रहे हैं आप, कि किसी और से चांद तारों की बातें करने लग गए थे। और बहाना परिवार का। कितनी मज़े की बात होती है ना कि कुछ लोग जिनमें दम नहीं होती बोलने की, जिनमें हिम्मत नहीं होती, वो फैमिली का बहाना बनाकर भागते हैं ज़िंदगी से। तो अब इनकी ज़िंदगी उसी दो राहे पर आके खड़ी है जहाँ पर इन्होंने आपको छोड़ा था। तो आजकल कि आपको पाना भी चाहते हैं, आपको अपना बनाना भी चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भरना भी चाहते हैं। लेकिन हम कहेंगे दिन मत भूलना, जो दिन इन्होंने आपको दिखाए हैं ना, वो मत भूलना।
इनके पास कुछ ऑप्शंस आ गए थे, इनको ऑफर्स मिल रहे थे कहीं से, समझ रहे हैं? लाइक कोई कह रहा होगा कि अरे तुम बहुत अच्छे हो, तुम बहुत स्मार्ट हो, तुम बहुत ये हो, तुम बहुत वो हो, तुमसे बहुत प्यार है। तो ये बिल्कुल भाव में आ गए थे। इनको ऐसा लग रहा था कि हाँ सच में मैं इतने काबिल तारीफ हूँ कि मुझ पर लोग इतना मरते हैं, तब तो फिर ठीक है। फिर ये पता है, ये दूसरे की बात में आकर आपसे डिस्टेंस बनाने लगे, आप रोने लगे, आपने कहा क्यों कर रहे हो ऐसा, मतलब क्या है। तो आपकी छोटी-छोटी बात इन्हें बुरी लगने लगी, आपकी छोटी-छोटी बात पे लड़ाई झगड़े करने लगे ये, क्योंकि इनके पास चॉइसेस थी ना। हाँ, उन चॉइसेस की वजह से ये आपसे डिस्टेंस बनाने लगे, आपको भला बुरा बोलने लगे, आपकी अच्छी बात भी इन्हें बुरी लगने लगी, छोटी-छोटी बात में एक मुद्दा बनाने लगे, क्योंकि इन्हें आपको अपनी ज़िंदगी से निकालना जो था, ये लिमिट क्रॉस करके जलील करने लगे आपको। हम्म, जिस व्यक्ति के लिए आपने क्या नहीं किया, जिसके लिए आप किसके खिलाफ नहीं गए, आपने, आपने इनके लिए क्या कुछ नहीं किया। जैसे कि आपने इनके लिए बहुत सारी कुर्बानी दी है, आपने इनके लिए बहुत कुछ छोड़ा है, आपने इनसे हमेशा यही कहा है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकती हूँ। इनके लिए किससे नहीं लड़े आप, किसकी किसके सामने नहीं गिरे आप। एक होता है ना कि अपनों की नज़रों में भी गिर गए आप, लेकिन सिर्फ इस व्यक्ति के लिए। लेकिन इस व्यक्ति ने क्या किया, इसने आपको ही छोड़ दिया, जिसके लिए आपने दुनिया छोड़ा था, अपने अपनों को भी छोड़ा था, और उसने किसी और के लिए आपको छोड़ दिया। झूठ की खान, ये व्यक्ति झूठ की खान था, समझ लीजिए। इतने बहानेबाजी, इतने झूठ, इतने झूठ, पता नहीं कितने झूठ। और हमेशा हमेशा ये बोलता, ये सोच रहा था कि मुझे फ्रीडम चाहिए। देखो, आसमान में उड़ने का शौक सबको होता है, सबको होता है, लेकिन जो परिंदे आसमान में उड़ते हैं ना, उनका भी अपना एक आशियाना होता है, उनका भी अपना एक घर होता है। कहते हैं जिस बाग में माली नहीं होता ना, जिस बाग में माली नहीं होता फूलों की देखभाल करने के लिए, उनकी केयर करने के लिए, उनकी देखरेख करने के लिए, वो बाग उजड़ जाया करते हैं। कभी-कभी किसी की केयर, किसी का प्यार, किसी की रोक टोक हमें बहुत बंधन लगने लगता है, यार ये क्यों कर रहा है, वो क्यों कर रहा है, ये है वो है। लेकिन जब वो माली नहीं रह जाता ना रोक टोक करने के लिए, तब हम तड़पते हैं, तब रोते कि काश कोई हमारा भी होता जो हमसे ये कहता कि ये ना करो वो ना करो। तो जो लोग बहुत फ्रीडम फ्रीडम चिल्लाते हैं ना, बहुत फ्रीडम के लिए मरते हैं ना, ध्यान रख लो, चाहे आपके माता पिता हो चाहे आपका कोई अपना हो, अगर वो किसी बात के लिए आपको समझाता है, उसकी बात को गंभीरता से समझो। अगर वो गलत है तो समझाओ, एक लॉजिक के साथ उसे समझाओ, लेकिन उसके साथ इस कदर बिहेव मत करो कि वो टूट जाए। हाँ, एक उजड़े हुए बगीचे मत बनो। जिस दिन माली नहीं रह जाएगा ना, उस दिन आपकी कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। ये व्यक्ति ऐसे ही थे, इनको लगता था कि आप इनकी लाइफ में बहुत रोक टोक करते हैं, बहुत ट्रस्ट इश्यूज हैं, बहुत ये करते हैं वो करते हैं, तो ये परिंदा बनना चाहते थे। लेकिन जैसे परिंदे बने ना, इनका आशियाना उजड़ गया। इनको लग रहा था कि आसमान में कहीं घोंसला बना होगा, आसमान में कहीं घर बना होगा, हम जाके आसमान में बढ़िया अपना सपनों का महल बनाएंगे। पर आसमान में कहाँ नींव रखोगे, कहाँ कहाँ पर कहाँ महल बनाओगे? हाँ, आसमान सिर्फ उड़ने के लिए, रहने के लिए नहीं। रहने के लिए आपको ज़मीन में ही आना पड़ता है। पर ये भूल गए थे। अब पता है, अभी ना ये ज़मीन के रहे और ना ये आसमान के रहे, ये त्रिशंकु की भांति लटके हुए हैं। आपने राजा त्रिशंकु की कथा सुनी है? एक कहानी सुनाते हैं। राजा त्रिशंकु थे, उन्हें अपनी साधना पे बड़ा ईगो था, बड़ा अहंकार था कि मैंने इतनी जप तप साधना की है तो मैं सशरीर स्वर्ग जाऊंगा। किसी देवी देवता को उन्होंने प्रसन्न कर रखा था, फिर किसी ऋषि का उन्हें आशीर्वाद मिला था कि भाई मैं तो सशरीर जाऊंगा। सशरीर मतलब कि मुझे मरकर आत्मा द्वारा नहीं जाना है। इस धरती पर चाहे राम आए हों, चाहे कृष्ण आए हों, चाहे कोई भी आया हो, अगर वो मानव अवतार में आया है तो वो भी इस शरीर का त्याग करके आत्मा के रूप में स्वर्ग, बैकुंठ, सांकेत, गोलोक कहीं पर भी जाते थे, ठीक है। लेकिन त्रिशंकु राजा को बड़ी जैसे कि बात थी अहंकार वाली, बड़े अहंकार वाली बात थी कि भाई मैं इस शरीर के साथ ही स्वर्ग जाऊंगा। अब वो शरीर के साथ स्वर्ग पहुंच गए। फिर क्या, वहाँ से देवताओं ने देखा कि भाई ये कैसे आ गया, वहीं से उनको धक्का मारा गया, वो आसमान पे आसमान से नीचे गिरे सर के बल, लेकिन किसी ऋषि ने वहीं पर टांग दिया उनको कि नीचे गिरेगा तो सीधे मर जाएगा, मेरा शिष्य है ये। तो उन्होंने वहीं पर टांग दिया कि भाई यहीं पे टंगा रहे तू, ना नीचे गिर ना ऊपर रहे, ना वो ऊपर करा ना नीचे करा, बस आज भी लटका हुआ है। राजा त्रिशंकु आज भी लटके हुए हैं। तो ऐसे ना बेचारे ये लटक गए, ना भी आसमान के रहे ना ज़मीन के रहे, तो इनकी हालत बहुत ख़राब है। तभी कह रहे हैं कि मैनू छड़ आजकल किसदा है, तो अपने जैसा इन्होंने आपको भी समझ रखा है कि आप भी जैसे ये हर रोज़ हर किसी के हो जाते वैसे आप भी हर रोज़ हर किसी के हो जाते होंगे। इनकी रातें ना रो रो के गुजर रही हैं, छुप छुप कर आपको देख रहे हैं हर जगह, छुप छुप कर। ब्लॉक कर दिया था ना आपको, छोड़कर चले गए थे आपको। डिस्टेंस रिलेशनशिप रहा इधर बहुत लोगों का, आपके सामने कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है, लेकिन एहसास हो रहा है, न्यू बिगनिंग करना चाह रहे हैं। इनकी ज़िंदगी दम तोड़ रही है, किश्तों में सांसें ले रहे हैं ये, समझ लो। बड़ा अफसोस है, बड़ा गिल्ट है। फिर से आपके साथ प्रेम के संबंध बनाना चाह रहे हैं ये। हम्म? एक उम्मीद है कि शायद आप इन्हें माफ़ कर देंगे। ज़िंदा रहने के लिए तेरी कसम, एक मुलाकात ज़रूरी है सनम। अब इन्हें ऐसा लग रहा है कि बस एक मुलाकात ज़रूरी है। हर बात में इन्होंने आपको दर्द दिया है, कभी समझा नहीं, कभी समझा नहीं कि आप भी इंसान हैं, कभी समझा नहीं इन्होंने कि आपको भी बातें चुभती हैं, आपको भी दर्द होता है। एक टाइम पर पता क्या होता है, व्यक्ति बोलना ही बंद कर देता है, फिर वो सीधे एक्शन लेता है। क्या होता है ना कि जब पानी सर के ऊपर हो जाता है, एक होती है ना कि सहने की भी एक लिमिट होती है, बर्दाश्त करने की भी एक लिमिट होती है, और जब वो लिमिट क्रॉस हो जाती है ना, तब फिर व्यक्ति कुछ भी कर बैठता है। तो अगर कोई चुप है, खामोश है, तो उसको बेवकूफ़ ना समझें आप, बेवकूफ़ ना समझें, वो कुछ भी कर सकता है। तो बस इन्होंने आपको किसी और के लिए छोड़ा था, पर अब ये कहीं के भी नहीं है। हमें ऐसा भी लगता है कि शायद इन्होंने फैमिली का बहाना भी बनाया, इन्होंने शादी कर ली किसी से। बिल्कुल ऐसा हो सकता है, बहुत सारे लोगों के पर्सन ने शादी कर भी ली है। आपके एक्स हैं, अब अब आप समझो कि कौन सा वाला एक्स है। <laughs> देखो बहुत सारे लोगों के बहुत सारे एक्स होते हैं, है ना। तो आप सोचो कि इस तरह का बदमाश इंसान कौन सा एक्स है ये आपका, कि फिर कौन सी एक्स है ये आपकी, ठीक है। खुद ही सोचो। ये जो भी एक्स है, मतलब इसने फैमिली का बहाना बनाया। और थोड़ा सा नेचर बता देते हैं, इनका जो नेचर था, इनका नेचर था मैं हमेशा अटेंशन लेने वाला, है ना। इन्हें अटेंशन चाहिए होती थी, सिंपैथी चाहिए होती थी किसी न किसी बात पे। एक नंबर के लड़ाकू, बातें भगवान की करनी, एक नंबर के झूठे व्यक्ति, सेंसिटिव होने का बहाना करना कि बहुत सेंसिटिव हूँ, मुझे बहुत बुरा लगता है, मुझे ये है वो है। इन्हें बस आज़ादी चाहिए थी, मुझे आज़ादी चाहिए, मुझे आज़ादी चाहिए। बिल्कुल इंकलाब पर उतर आए थे ये। अब देखो इनको अच्छे से इंकलाब मिल गया है, है ना, दे दिया आपने, चलो कोई ना। तो इनकी ज़िंदगी फ़िलहाल में ना बहुत नर्क हो गई है और ये आजकल किसी से कुछ बोल नहीं रहे हैं। आपको पता है जब आपके साथ रिश्ते में थे ना, बड़ी कंजूसी व्यक्ति दिखाता था, बड़ी कंजूसी। हाँ, क्या बताएं, आजकल ज़िंदगी, अब पहले कुछ था तो कंजूसी दिखा रहे थे, अब कुछ रहा ही नहीं, अब तो कंजूसी दिखाना ही पड़ेगा, अब तो कंजूसी दिखानी पड़ेगी। तो इनकी हालत बड़ी ख़राब है, समझ रहे हैं आप। अब ये कहीं के बचे नहीं हैं, बस इनका प्यार ही बचा है। अब बस बस दिल पे हाथ रख के आपसे कहना चाहते हैं कि मैं सुधर गया हूँ, मुझ में समझ आ गई है, मुझ में अकल आ गई, मेरी अकल ठिकाने लग गई है। ना कुछ सही, मुझसे थोड़ी बात ही कर लो, मेरे दिल को चैन आ जाएगा। क्या होता है कि जब हम किसी को किसी लेवल तक हर्ट करते हैं ना, तो हमारी आत्मा भी थूकती है हमारे ऊपर कि जब तो उसका नहीं हुआ तो किसका होगा। उस व्यक्ति का नहीं हुआ जिसके दिन रात सब तेरे थे, जिसने अपनी ज़िंदगी का हर एक पल तेरे नाम किया। जब तो उसका नहीं हुआ तो और किसी का क्या होगा, क्योंकि दुनिया में उसके जैसे लोग बहुत कम हैं। तो हमारी आत्मा भी जब हम कुछ बुरा करते हैं ना, हमारी आत्मा भी हमें धिक्कारती है। तो इनकी आत्मा इन्हें इतनी धिक्कार रही है, इतनी धिक्कार रही है, इतनी इतनी आत्मग्लानि, जिसे बोलते हैं आत्मग्लानि, इन्हें आत्मग्लानि इतनी ज़्यादा हो रही है कि इनका चैन सुकून सब ख़त्म है। और आप तो ईश्वर के बच्चे हैं ही, ईश्वर का आशीर्वाद है आपके साथ। इन्हें लग रहा है कि ज़िंदगी कंप्लीट तो उसी के साथ होनी थी, बस हमने बीच में अपनी ज़िंदगी ख़राब कर ली है। वो हमने एक रील सुनी थी ना कि आ, देखी थी कि भगवान मुझे दूसरी ज़िंदगी दे दो, ये वाली मैंने झंड कर ली। <laughs> तो ये वाली ना इन्होंने ख़राब कर ली है, इन्होंने ये वाली ज़िंदगी झंड कर ली है, अब इनको भी दूसरी ज़िंदगी चाहिए क्योंकि ये तो इन्होंने ख़राब कर दी है। अब हम आपसे ये कहेंगे कि देखो जो भी हैं एक्स उक्स जो भी हैं, ठीक है, इन्हें ज़्यादा महत्व देने की ज़रूरत नहीं है। हम्म? अपनी लाइफ को महत्व दो, अपने करियर को महत्व दो, अपने आप को महत्व दो। किसी और को इतना इम्पोर्टेंट मत बनाओ, उसे इतनी इम्पोर्टेंस मत दो कि एक दिन वो आपकी ही इम्पोर्टेंस करना छोड़ दे, एक दिन वो आपकी वैल्यू करना छोड़ दे, आपको ही कुछ समझना छोड़ दे, ठीक है। सेल्फ लव फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, ठीक है। सेल्फ रिस्पेक्ट फर्स्ट प्रायोरिटी पर होना चाहिए, उसके बाद सब आते हैं, ठीक है।
तो जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में भला क्यों सोचना है, क्योंकि लोगों का काम तो सिर्फ कहने होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। भैया देखो, ये जो लोग हैं ना, ये तो कहते रहते हैं। आप ना अपनी परवाह करो, अपनी खुशियों की परवाह करो, ज़्यादा ना इधर उधर की परवाह मत करो, ठीक है। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।